नमस्कार किसान साइथियों आज हम बात कर रहे हैं इपको कनेने यूरिया के बारे में इसके क्या-क्या फाइदे हैं और इसका परियोग करने का क्या-क्या तरीके हैं तो हम बात कर रहे हैं कि इसके फाइदे के बारे में तो निन्य यूरिया कि जलोई प्रियोगतन का मुख्य मद्दार है सट्टिक एंटी कव खेती के लिए और इसमें पोर आरफो सकत्तो प्रबंदन के मुख्य घटक है और फसल के उत्पादन बढ़ाता है कम लाकत में अधिक उत्पादन करना इसका मुख्य काम है बात कर रहे हैं कि इसका प्रियोग किस परकार से करना है तो बात करते हैं कि इसके प्रियोग के लिए आपको 2-4 ml पर लिटर के इिसका परियोग करना है पाणी के अंदर गोल बनाकर और 20-25 दिनों के अंतराल पर पहले छिटकाज के बाद में फसल में फूल आने से हिपहले इसका चिप्ताफ करना चाहिए मुझे बाद ये ये कि आपका इसका प्रियोग हमेंसा पसल में कल्ले पूर्टे समय यानि कि फूल आने से पहले इसका प्रियोग करना चाहिए जिसे अधिक परिणाम मिल सकता किसान साथियों बता देते हैं कि इपको नेनो यूरिया में नेनो तक्निकी परादा रित कर्शिक्रांती का एक इंपुट है जो नाइट्रोजन पर दान करता दिनेवाद किसान साथियों